हेलो, आदाब, सत श्री अकाल, नमस्कार। मैं हूं Bhupendra Kumar और आप देख रहे हैं नरंगा बिहार। बिहार विधानसभा चुनाव 2020 की तैयारियां शुरू हो चुकी है। सभी पार्टियां अपने अपने चुनाव के लिए प्रचार कर रही हैं। डिजिटल रैलियों का दौर हो, शुरू हो चुका है और इसी कड़ी में हम शुरू कर रहे हैं एक नई सीरीज, जिसमें परिहार विधानसभा क्षेत्र के यहाँ के जो स्थानीय नेता हैं उनसे सभी से आपको रूबरू कराएंगे। और इसी सीरीज में हमारी पहली मुलाकात के लिए हमारे साथ मौजूद हैं vikashshil insan party के प्रदेश महासचिव सत्यनारायण सहनी जी। आइए उनसे बात करते हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले
धन्यवाद।
तो बहुत सारे लोग आपको जानते हैं, बहुत सारे लोग हैं कि क्षेत्र के अंदर नहीं भी जानते हैं। तो सबसे पहले आप अपना परिचय दीजिए कि आप कहाँ, आपका जन्म हुआ, पारिवारिक पृष्ठभूमि क्या रही।
मैं सत्यनारायण सहनी, मेरे पिता स्वर्गीय डॉक्टर बलदेव प्रसाद सहनी एक होम्योपैथिक के बहुत ही प्रतिष्ठित और नामी गिरामी चिकित्सक थे। और हम जिस आवास पर अभी रह रहे हैं सब उनकी देन है। और हम उनके संतानों में पुत्र के रूप में अकेला हैं। हमारे पिताजी की ज़िंदगी में ही मैंने श्री गांधी उच्च विद्यालय परिहार में विज्ञान शिक्षक का कार्यभार संभाला। वो सात अक्टूबर उन्नीस सौ बिरासी की बात है।
सात अक्टूबर उन्नीस सौ बिरासी के रूप में आप शिक्षक पद पर कार्यरत हो गए।
जी जी।
और पहली पोस्टिंग आपकी यहीं थी?
हाँ, श्री गांधी उच्च विद्यालय परिहार में।
जी।
और तब से मैंने नवंबर 2016 तक अपनी शिक्षा सेवा उच्च विद्यालय, उच्च माध्यमिक विद्यालयों में दी और जिसमें मैंने प्रधानाध्यापक का भी पद संभाला। और आपसे बताऊं कि जब मैं प्रधानाध्यापक हुआ तो कुछ दिनों तक श्री गांधी उच्च विद्यालय परिहार में भी प्रधानाध्यापक का पद संभाला। उसके बाद अंत में मैंने सेवानिवृत्ति श्री केशवर मुखलाल उच्च विद्यालय विश्वा बाज़ार में भी, वहीं से मैंने अपना रिटायरमेंट लिया।
कब सर रिटायर हुए?
वो 30 नवंबर 2016 को।
2016 के रिटायर।
जी। और हमारे पिता एक लब्ध प्रतिष्ठित होम्योपैथ थे। जिस समय स्वतंत्रता आंदोलन चल रहा था उस समय हमारे पिता भारत ही नहीं नेपाल के अधिकांश गांवों में महामारी के समय, जिस समय काफ़ी हैजा का ये प्रकोप था, उस समय भी उन्होंने एक चिकित्सक के रूप में अहम भूमिका अदा की।
शिक्षक पहले थे, उसके बाद आप रिटायर हो गए, अब एक नई पारी आप शुरू करने जा रहे हैं, तो शिक्षक से राजनेता बनने का फैसला ये कैसे आपने किया कि अब मुझे राजनीति की तरफ जाना चाहिए?
जी। जी जी। जब मैंने 35 और 35 वर्षों तक ये सेवा मैंने की तो देखा कि समाज में अभी भी हमारे जो पिछड़े वर्ग के, आपको पता होना चाहिए कि मैं जिस समाज से आता हूँ इस एरिया में अधिकांश पिछड़े वर्ग के लोग हैं और यहाँ लोग भूख की भी समस्या, आवास की समस्या, जो मौलिक समस्याएं हैं उससे बुरी तरह पीड़ित हैं। और ऐसी हालत में मैंने देखा कि समाज की मुख्य धारा में हमारे यहाँ के किशोर और युवा नहीं हैं, उनको मौलिक आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं हो पाती है। तो मेरी इच्छा हुई, मेरे जो मेरे विद्यार्थी ऐसे थे जो मुझसे काफ़ी करीब थे और जब कभी भी मैं इधर उधर इस क्षेत्र के गांवों में विभिन्न टोलों में घूमने का काम किया इस राजनीति से आने इस राजनीति में आने से पहले, तो मैंने देखा कि कि यहाँ मौलिक आवश्यकताओं की बड़ी कमी है और इन बातों को हमारे जो प्रतिनिधि होते हैं, ये प्रतिनिधि सदन तक नहीं पहुँचा पाते हैं, सरकार तक नहीं पहुँचा पाते हैं, प्रशासन तक नहीं पहुँचा पाते हैं। और परिणाम ये हुआ कि उन बच्चों के आग्रह, उन विद्यार्थियों के आग्रह का मैंने सम्मान किया और उसी सम्मान का परिणाम है मेरे मन में एक बात आई कि क्यों ना समाज की सेवा की जाए। हालांकि मैंने समाज में शिक्षक के रूप में बच्चों की बड़ी सेवा की। बहुत से ऐसे विद्यार्थी मेरे थे जिसको मैंने, मैं अपनी बड़ाई नहीं करता कि पढ़ाने लिखाने का भी काम किया फ्री ऑफ कॉस्ट, और उनको किताबें दी, ज़रूरत पड़ी तो मैंने फ़ीस भी दी, ज़रूरत पड़ी तो उनको पढ़ाने के लिए जो हमसे बन पड़ा हमने उतनी मदद ज़रूर की उनको, अगर ज़रूरत पड़ी उनको दो पैसे की तो मैंने ज़रूर मदद की। और मेरे पूर्वजों ने यह सिखलाया कि जितना हो सके लोगों की सेवा करें तो शायद ईश्वर उसको अच्छा ही समझते हैं।
राजनीति पार्टी आप शुरू कर रहे हैं तो आप विकासशील इंसान पार्टी से जुड़े हैं, तो इसी पार्टी से क्यों जुड़े?
जी जी। उसका सबसे बड़ा कारण यह हुआ, हम जिस समाज से आते हैं यह समाज अभी भी आदिवासी के रूप में नदी नाले पोखरे आदि में अपना समय व्यतीत करता है और हमारे पूर्वज निश्चित तौर से रहे होंगे नदी नाले में और उनको कोई देखने वाला नहीं हुआ। पहली बात ये हुई। दूसरी बात, मैंने देखा कि यहाँ जो अत्यंत पिछड़ी के लोग हैं, जो दबे कुचले लोग हैं, यहाँ जो पिछड़ी जाति के लोग हैं, ये लोग भी मौलिक आवश्यकताओं से वंचित हैं। तो मुझे एक प्लेटफॉर्म चाहिए था और इस प्लेटफॉर्म के लिए बिहार जैसे राज्य में, भारत जैसे देश में कौन किसको देखता है। तो माननीय हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री मुकेश सहनी जी ने, जिन्हें हम सन ऑफ मलाह भी कहते हैं, हमारे समाज के लोग और पूरे देश के लोग कहते हैं सन ऑफ मलाह, उन्होंने मुझे मान मर्यादा दी और एक प्लेटफॉर्म दिया जहां मैं अपनी बात को रख सकूं, हम अपने समाज की समस्याओं को मैं रख सकूं। और जब तक हम अपनी अपने समाज की समस्याओं को आगे नहीं बढ़ाएंगे तब तक हमारा समाज आगे नहीं बढ़ेगा। इसलिए मैंने सोचा कि माननीय मुकेश जी हमारे जब हमको एक प्लेटफॉर्म दे रहे हैं तो मैं इससे जुड़ूं, तो माननीय मुकेश जी ने हमको वह प्लेटफॉर्म दिया, इसलिए मैं इस पार्टी को ज्वाइन किया।
मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि मुकेश सहनी vikashshil insan party की उन्होंने स्थापना की है। इससे पहले वो मुंबई में फिल्म सेट का निर्माण करते थे। आपने फिल्म देखी होगी देवदास, बजरंगी भाईजान हालिया फिल्म रिलीज हुई थी 2018 में शायद। तो इन फिल्मों के लिए उन्होंने सेट डिजाइन किया है और उसके बाद उन्होंने राजनीतिक पार्टी शुरू की है।
शायद उन्होंने प्रेम रतन धन पायो का भी सेट तैयार किया है।
जी। तो आप उनकी पार्टी से कब जुड़े हैं?
चार नवंबर 2018 को
पार्टी के
गांधी मैदान में जब पार्टी की घोषणा हुई तो मैं वहाँ मंच पर था और उसी समय मैं पार्टी के साथ जुड़ा।
तो शुरू से जुड़े हुए हैं, फाउंडिंग मेंबर में आप हैं।
मैं शुरुआत से ही उस पार्टी, हाँ हाँ, ये तो बात।
2015 में मुकेश सहनी जी ने एनडीए का, भारतीय जनता पार्टी का समर्थन किया था।
जी।
उन्होंने मुजफ्फरपुर में एक रैली भी की थी।
जी।
तो उनके प्रभाव को देखते हुए शायद अमित शाह जी के साथ वो हेलीकॉप्टर में चुनाव प्रचार करने जाते थे, उनका इतना दबदबा शायद था। तो उसके बाद चुनाव बीजेपी हार गई। फिर 2018 में अलग पार्टी बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ गई?
देखिए, सत्य बात यह है कि मुजफ्फरपुर में जो रैली हुई, माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी आए थे उनका चक्कर मैदान में उनकी रैली थी और इनकी रैली थी पुलिस लाइन में। तो माननीय प्रधानमंत्री जी के सभा में लोगों की संख्या बहुत कम थी और इनके सभा में इतनी संख्या थी कि पूरा मुजफ्फरपुर लगता था जैसे मुकेश जी के अनुयायियों से भरा हो। तो उनको लगा कि हम माननीय मुकेश जी को अगर अपने साथ ले लेते हैं तो हमारा बहुत बड़ा काम होगा। और उन्होंने डोर इनके चारों तरफ से बांधा और इनको अपनी तरफ खींचने का प्रयास किया। उनको लगा कि माननीय मुकेश जी बहुत ही हमारे लिए लाभप्रद होंगे, इसलिए इन इनके चारों तरफ से उन्होंने कॉकस बनाया और इनको अपनी तरफ लिया। सच्चाई यह भी थी कि हम लोगों का जो आरक्षण, हम लोगों का जो हम लोगों के पूर्वज अभी भी आदिवासी जैसी ज़िंदगी व्यतीत करते आए हैं और अभी भी बहुत से हमारे समाज के अधिकांश लोग अभी भी आदिवासी की ज़िंदगी व्यतीत कर रहे हैं। पोखरे में, तालाब में, नदी में, नाले में, दिन हो रात हो, सांप हो, गोजर हो, हम उसका प्रभाव प्रवाह नहीं करते हैं। और क्या करते हैं, मछली मारने में कभी-कभी सांप भी काटता है हमारे वंशजों को। तो उन लोगों ने कहा कि भाई आप आइए, हम आपकी जाति को, आपके समाज को ऊपर उठाने के लिए आरक्षण दे देंगे, अनुसूचित जाति में जाने देंगे। परंतु इन लोगों ने हम लोगों को फुटबॉल समझा। जब इनका काम बन गया, हम लोगों को इन लोगों ने जैसे फुटबॉल को किक किया जाता है वैसे किक करके भगा दिया। और मतलब हम लोगों की बात नहीं मानी उन लोगों ने, तो हमको मजबूरन उनसे अलग होना पड़ा। क्योंकि हमारी बात जब तक हम जिस मिशन से आगे बढ़ रहे हैं, हमारा समाज जब तक आगे नहीं बढ़ेगा, हम अपने समाज को मजबूत नहीं कर पाएंगे। हम अभी भी चाहते हैं कि यह हमको आरक्षण दे। और यह जो हमारा समाज है, हमारे साथ अत्यंत पिछड़ा का भी हमारी लगभग उनतीस प्रजातियां हैं यहाँ। आपसे बतलावे में बेलदार है, बिंद है, केवट है, केवट है, खुलौट है, है ना, चाई है, है ना, ये सब जितनी भी हमारे उपजातियां हैं, इस तरह उनतीस उपजातियां, नुनिया हैं, ये सभी इतना पिछड़े हुए हैं। एक काम के अनुसार इन लोगों को विभिन्न वर्गों में बांट बांट करके हमारे पूर्वजों को इतना तबाह किया गया, जिसके लिए यह आवाज़ उठाने वाला कोई नहीं था। हमारे माननीय मुकेश जी आए और इन्होंने आवाज़ उठाई, इसलिए हमने देखा कि भाई ये लोग हमारे लिए कुछ नहीं कर रहे हैं, तो हम उनके साथ क्यों रहें, हम उनसे अलग हुए।
फिर 2019 के चुनाव में, लोकसभा चुनाव में 2018 में नई पार्टी बनी थी, 2019 का लोकसभा चुनाव हुआ, उसमें तीन सीटें दी गई, तो महागठबंधन से ऐसे कैसे जुड़ाव हो गया?
उन्होंने मुझे प्रतिष्ठा दी, उन्होंने मुझे कहा कि हम आपकी बातों का समर्थन करते हैं, हम आपके साथ रहेंगे। और जिसका परिणाम हुआ कि खगड़िया लोकसभा, मुजफ्फरपुर लोकसभा और मधुबनी लोकसभा का मुझे पद ये दिया गया, सीट दिया गया।
तो बिहार विधानसभा 2020 में महागठबंधन के साथ हैं आप, तो उनकी जो महागठबंधन की जो प्राथमिकता होगी वो तो है, उनसे अलग आपकी पार्टी की क्या मतलब प्राथमिकता है, क्या मुद्दे हैं कि आप वो उठाएंगे?
हाँ, महागठबंधन के साथ हैं हम अभी, और हम कोशिश कर रहे हैं कि महागठबंधन के साथ ही रहें और हमको पूर्ण विश्वास है कि महागठबंधन में ही हम रहेंगे। और हमारे माननीय राष्ट्रीय महा राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय मुकेश सहनी जी ने ये कल भी जी न्यूज़ पर उन्होंने अपना एक्सक्लूसिव जो अपना ये दिया है
जी।
जी बिहार झारखंड पर, उसमें उन्होंने क्लियर किया है कि हम महागठबंधन के साथ हैं और हम चाहते हैं कि महागठबंधन आगे चले और हम लोगों को उम्मीद है कि महागठबंधन आगे चल कर के बहुत बड़ा काम करेगा। और ऐसी हालत में आ, हमारा यह समाज आगे बढ़ेगा। हम
तो आप जिस इंटरव्यू की बात कर रहे हो मैंने भी देखा है, तो उसमें उन्होंने तो ये भी जिक्र किया है कि हम किसी पार्टी के पीछे लगू नहीं हैं,
हम पीछे लगू नहीं हैं, हम साथ चलेंगे। उन्होंने वो हम हम
जो महागठबंधन जो मुद्दे तय करेंगे आप उसके साथ हैं।
हम उनके साथ हैं। महागठबंधन का एक कॉमन प्रोग्राम होगा और उस कॉमन प्रोग्राम को लेकर ही हम चलेंगे। वो हम पीछे रहने की बात उन्होंने भी कहाँ कहा है, उन्होंने ये कहा है कि हम साथ चले।
चुनाव से हटकर अब वर्तमान मुद्दे पर बात करते हैं। अभी कोरोना का दौर चल रहा है, तो बिहार सरकार के कामकाज पर आप क्या कहना चाहेंगे?
जी।
कोरोना को लेकर बिहार सरकार कैसा काम कर रही है आपकी नज़र में?
सबसे पहला मैं उदाहरण दूं, बिहार सरकार हमारे जो माननीय अभी यहाँ के जो विधायक जी हैं
जी, गायत्री देवी जी।
श्रीमती गायत्री देवी जी,
जी।
उनके लिए एक स्पेशल इंतजाम हुआ होटल, उनके साथ छः और कुल मिलाकर के सात लोग क्वारंटाइन हुए होटल में। और आम जनता के लिए क्या हो रहा है, उनके लिए क्या हो रहा है, कुछ हो रहा है क्या? दिन प्रतिदिन संख्या बढ़ती जा रही है।
और जब संख्या बढ़ती है उसका निदान, और सरकार कहती है कि आज किट भेज रहे हैं, सबसे पहले जांच करें ना, हर घर में दस मिलेगा उनको, हर समाज हर गांव में जाएंगे तो न ज़्यादा तो सौ मिल जाएगा। वो तो अपने भाग्य भरोसे यहाँ की जनता है, अपने काढ़ा पीती है जनता यहाँ की, अपने गर्म दूध पीती है जनता यहाँ, जिसके पास उपलब्ध है दूध हल्दी के साथ पी लेती है जनता यहाँ की, है ना। और गर्म पानी पी करके अपना अपना इम्यून सिस्टम जो हम कुदाल चलाते हैं, हल चलाते हैं, वो जो हमारा मजबूती का सिस्टम है उससे हम उसको रोके हुए हैं, न कि सरकार। सरकार तो फीसदी है, जीरो है, कुछ नहीं कर रही है, सिर्फ और सिर्फ ये पेपरबाजी कर रही है, मीडिया में अपनी आवाज़ देती है कि ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, कुछ नहीं। हमारे लिए क्या कर रही है, हमारी जनता के लिए क्या कर रही है, ज़रा आकर के देखें। यहाँ की जनता कोरोना के इस काल में भूखों मर रही है। जो प्रवासी लोग आए उनके लिए कहा उन्होंने कि हम आपके लिए राशन का कार्ड बनवाएंगे, हम आपको भोजन देंगे। क्या होता है यहाँ? कोई किसी को भोजन आज तक मिला है? किसी के भोजन का उनको ख्याल है? जनता जब जाती है उनके पदाधिकारी पदाधिकारियों के नज़दीक तो वो ठीक है ठीक कह करके या मिले, पहले तो मिलते नहीं हैं, अगर मिल गए तो ठीक है, उसके बाद कितना ठीक है आम जनता इस बात को जानती है। और ये लोग हमेशा एक फ़ोन नंबर देते हैं, पेपर में देते हैं, मीडिया में देते हैं कि आपकी समस्याएं जितनी आती है सारी समस्याओं के निदान हेतु आप इन नंबरों पर फ़ोन करें। कभी ये फ़ोन उठाते हैं क्या? समस्या को सुनने के लिए कभी फ़ोन उठाते हैं क्या? यहाँ तो भूखे मर रही है जनता। आज भी मेरे में ग्राम के बहुत से लोग आए जो पूना से आए हुए हैं, लुधियाना से आए हुए हैं। इन लोगों के लिए भोजन की समस्या हो गई है। कोरोना काल में इन्होंने दवा क्या दी, दवा क्या किया, क्या इंतजाम किया? सिर्फ पेपरबाजी है और मीडिया में अपना नाम निकालने के लिए धड़फड़ाए हुए हैं कि जल्दी से वोट हो जाए तो हम पावर में रहेंगे, तो जितना होगा हम अपना घुमा घुमा करके अपना वोट छपवाएंगे और क्या करेंगे। यही तो हो रहा है कोरोना में, कुछ तो नहीं हो रहा है। कोरोना जनता अपने बूते पर लड़ रही है कोरोना से, सरकार की तरफ से कोई इंतजाम नहीं है।
चुनाव को लेकर 2020 चुनाव को लेकर आपकी पार्टी की क्या क्या तैयारियां हुई हैं अभी तक? क्योंकि नीतीश कुमार जी और एनडीए जो है वो चाह रहे हैं कि चुनाव समय पर हो जाए, महागठबंधन के लोग हैं वो चाह रहे हैं कि चुनाव डिले हो जाए, तो उन्हों उन लोगों ने तो डिजिटल रैली करना भी प्रारंभ कर दिया है, वर्चुअल रैली करना प्रारंभ कर दिया। आपकी पार्टी क्या तैयारी कर रही है?
सच्चाई पूछिए तो इस मौके पर जहां लोग किसी भी क्षण मृत्यु को प्राप्त हो सकते हैं, कोई जीने का सहारा नहीं है। अरे पहले कोरोना को देखिए ना, कोरोना को भगा लीजिए ना, फिर गद्दी पर बैठ जाइएगा, आप ही बैठिएगा, परंतु आप जरा सा जनता की सेवा करना लीजिए। बाढ़ आई हुई है, हर जगह, हर जगह आप देखिए, मीडिया में ही दिखलाया जाता है, टीवी पर दिखलाया जाता है, पेपर में आता है, हर जगह तो यही हम देख रहे हैं। यहाँ लोग डूब रहे हैं, वहाँ कटाव हो रहा है, वहाँ घर उजर रहा है, हैं? पहले ही मरने से बचाना लीजिए तब अपनी गद्दी बचाइएगा। पहले जनता जो मर रही है उस जनता के लिए इंतजाम तो कुछ कर लीजिए, उसको बचा लीजिए, तब फिर वोट लड़िएगा। तो क्या हमारा महागठबंधन कोई गलत कर रहा है? और इलेक्शन का तरीका, जब आप कोरोना में कहते हैं कि सोशल डिस्टेंसिंग होना चाहिए, तो डिस्टेंस कैसे आप मेंटेन करेंगे बूथ पर, जहाँ पर 1500 वोटर्स हैं, 1400 वोटर्स हैं, कहीं कहीं 1600 वोटर्स हैं, कैसे डिस्टेंस मेंटेन करेंगे एक ही बूथ पर? और कहते हैं बिछावन पर से आने के लिए, बिछावन पर सोया हुआ है, मर रहा है, करा रहा है, और उसको कहते हैं कि वोट गिराने आओ। अरे पहले जिंदा करो ना
तो चुनाव की तारीखें हैं जो वो तो इलेक्शन कमीशन तय करेंगी। अगर समय पर चुनाव होता है तो क्या तैयारियां आपने कर रखी हैं चुनाव के लिए?
इलेक्शन।
अभी
देखिए, जहाँ तक सवाल है, सभी पार्टियाँ अपनी अपनी तैयारी कर रही है, हम भी तैयारी कर रहे हैं, हम भी घूम रहे हैं, ये लॉकडाउन से पहले भी घूमे हैं, और हम ये जानते हैं कि सरकार के जो मुलाजिम लोग हैं, मतलब खास करके जो सरकारी पार्टी वाले लोग हैं, ये तो चाहते हैं कि चुनाव हो जिससे जनता वोट गिराने न जाए, हमारा जो सेलेक्टेड लोग है जा कर के वोट गिरा दे, छाप दे और रख दे, यही ना है। मैं ईवीएम को दाब दे और फिर हमको जो फ़ायदा होगा होगा, इसी फिराक में लगे हुए हैं। हम तो तैयारी कर रहे हैं कि हम जनता से संपर्क में हैं, हम अपने बूथ कमेटी का भी निर्माण करने का प्रयास कर रहे हैं, हम राष्ट्रीय अध्यक्ष के मिशन को आगे बढ़ा रहे हैं, हम अपने महागठबंधन के मिशन को आगे बढ़ा रहे हैं। और हम चाहते हैं कि जनता का, आपको बतलाएं कि बाढ़ के समय में भी हम घूम घूम करके सबका जाते हैं उनसे, और कुछ तो यह काम था सरकारी का, मुलाजिमों का, सरकार का, जो सरकारी पार्टी हैं उनका काम था बाढ़ के समय लोगों को देखना, मगर हम लोग साधारण जो लोग हैं, अभी जिन लोगों के पास कोई सरकारी साधन नहीं है, फिर भी हम लोग बाढ़ में गए हैं, घूम घूम करके लोगों की समस्याओं का निदान ढूंढने का प्रयास किए हैं।
युवा वर्ग आज हर क्षेत्र में आगे आ रहे हैं, साइंटिस्ट बन रहे हैं, इंजीनियर है।
हम्म।
आमतौर पर ये धारणा है कि लोग राजनीति में अपने बच्चों को भेजना नहीं चाहते, मतलब बच्चों को डॉक्टर इंजीनियर बना देंगे लेकिन राजनीति से परहेज करते हैं। इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, उसका सबसे बड़ा कारण है कि ये जो लोग जो आगे बढ़ चुके हैं ना, वो पीछे वाले को आगे नहीं बढ़ने देना चाहते हैं।
मुख्य कारण यही है। ये चाहते हैं कि ये लोग हमारा मोटी ढोता रहे। हार दार करके युवा वर्ग राजनीति में जाना पसंद नहीं करता है। इन लोगों की बात ये लोग काम ले लेते हैं युवा से। हमेशा कहेंगे युवा 35 परसेंट भारत में युवा 35 परसेंट है और ये इनके पास इतनी ताकत है, जोश है, ये खूब कहते हैं। परंतु जब युवाओं की बात होती है, इनकी बात कौन सुनता है? कोई सुनता है क्या? उस समय ये लोग एसी में बैठ करके अपने मन में जो आता है, कभी आकर के परिहार में देखते हैं, कभी आकर के इस क्षेत्र में देखते हैं कि क्या समस्या है, पुल है कि नहीं, रास्ता है कि नहीं, ये सब तो देखते ही नहीं है। वहाँ बैठे बैठे इनको पता लग जाता है। और इसी से निराश हो करके युवा लोग राजनीति से वो कहते हैं कि राजनीति अच्छी चीज़ नहीं है, इसीलिए वो निराश हैं और इसलिए वैज्ञानिक बनते हैं, डॉक्टर बनते हैं, इंजीनियर, जो इतना बड़ा पद पर जा सकता है एक युवा जो चांद और सूर्य और मंगल ग्रह पर जाने की तैयारी कर रहा है, चांद पर भी गया युवा वर्ग, दूसरे देश का गया, अपने देश का भी गया, गया रॉकेट आदि गया। तो जब सब गया, वो तैयारी कर रहा है, इतना बड़ा बड़ा काम कर सकता है, तो ये राजनीति में आने से क्यों डरता? इसलिए कि ये लोग जो आगे बढ़े हुए हैं, ये लोग उन लोगों को आगे आना नहीं देना चाहते हैं, क्योंकि जब युवा आ जाएंगे तो इन लोगों का जो अपना ये है ना, अपनी डफली और अपना राग ये बजाना बंद हो जाएगा। युवा आकर के इनका प्रतिकार करेंगे, अपनी बात रखेंगे, जो समस्याएं हैं उन समस्याओं को लाएंगे सदन में, तो इन लोगों को दर्द होगा। और इसीलिए हार दार करके युवा कहेंगे कि युवा के पास बड़ी शक्ति है, बड़ी शक्ति है, ये कह देते हैं, परंतु जब ज़रूरत पड़ती है तो युवा की बात ये लोग नहीं मानते हैं। अब ये देखिए ना, जब जब इलेक्शन का समय आता है तो ये लोग विज्ञापन निकालते हैं बहाली का, इतनी बहाली करेंगे, इतनी बहाली करेंगे, कितनी बहाली होती है। ये लोग क्या करते हैं, पीछे से ना होता है तो हाई कोर्ट में एक इंजेक्शन लगा देते हैं, रीट करवा देते हैं। और परिणाम ये होता है कि युवा यह सोचता है कि हमको जाना है फलानी जगह, हम टीचर बनेंगे, हम ओवरसीयर बनेंगे, इंजीनियर बनेंगे, डॉक्टर बनेंगे, आज ये होगा, आज मेरा काउंसलिंग होगा, मेरा इंटरव्यू होगा। और तुरंत ये लोग क्या करते हैं, युवा को डिमोरलाइज करने के लिए, हतोत्साहित करने के लिए ये लोग इतना ये में रहते हैं कि युवा हार दार करके अपने उद्देश्य, जो उनके उद्देश्य है कि नहीं हम भी राजनीति में आवें, अपनी बात वहाँ रखें, हाउस में जा कर के अपनी बात रखें, इनको आने नहीं देना चाहते हैं। ये जितने भी ये जरदगब लोग बैठे हुए हैं, ऊपर जो बैठे हुए हैं, ये लोग सामान्य जन को आने नहीं देना चाहते हैं और युवा को तो और नहीं आने देना चाहते हैं। ये सभी लोग का ये जो वक्र दृष्टि के कारण युवा लोग आगे नहीं आ रहे हैं।
चुनाव का समय बहुत नज़दीक है, लगभग दो महीने अगर रह गए हैं, अगर समय पे चुनाव हो तो। तो क्या सीट को लेकर अभी तक कोई बात हुई है महागठबंधन से कि तो क्या लगता है आपको कितनी सीटें मिलने का अनुमान है?
हाँ हाँ, लगभग बात हो चुकी है। हमको तो अनुमान है कि हमको अच्छी सीटें मिलेगी।
कोई आंकड़ा आप बताना चाहेंगे या
आंकड़ा हम अपने माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष पर छोड़ते हैं, वो जितना चाहेंगे हम उनके साथ हैं।
उनका तो ये कहना है कि हमारा वोट बैंक पंद्रह परसेंट है हमेशा,
पंद्रह परसेंट है हमारा। हम हमारी अति पिछड़ा वर्ग को लेकर के तो हम लगभग सब अति पिछड़ा को हम एक जगह लाते हैं तो सारे अति पिछड़ा मिल करके हम लोग तो अड़तीस उनचालीस प्रतिशत हैं, जिन जो बहुत यही लोग ना कहते हैं कि बहुत अच्छा ये लोग अति पिछड़ा हैं, तो अति पिछड़ा हैं तो अति पिछड़ा को जब हम अड़तीस और उनचालीस प्रतिशत है, उनचालीस प्रतिशत देना हमको सीट। हमारे माननीय अध्यक्ष ने कहा है कि हम अति पिछड़ा को कम से कम तैंतीस परसेंट सीट देंगे,
उनको जो सीटें मिलेंगी उनमें से तैंतीस परसेंट वो अति जो अति पिछड़ा समाज से आएंगे।
उसमें से तैंतीस परसेंट वो देंगे अति पिछड़ा को। हाँ, अति पिछड़ा समाज को देंगे।
अभी बिहार में हर सीटों पर जो है जातिगत चुनाव का एक मतलब हमेशा मीडिया में छाया रहता है कि जाति का कहीं ना कहीं फैक्टर रहता है, धन का फैक्टर रहता है, जनता को पैसा देकर वोट दिया जाता है।
हम्म हम्म।
परिहार के माहौल को आप कैसे देखते हैं? परिहार विधानसभा के आपके लिए क्या राय है कि
देखिए भूपेंद्र जी, एक बात मैं कहूँ आपसे कि मैं पैंतीस चालीस वर्षों तक शिक्षक के रूप में समाज की सेवा मैंने की, तो मैंने देखा और जो उन विद्यार्थियों से मेरे जो शागिर्द रहे हैं, मेरे जो शिष्य रहे हैं, उन लोगों ने मुझे प्रेरित किया है और उन्होंने उन लोगों ही लोगों ने हमें यह उत्साह बढ़ाया है। उन लोगों ने कहा कि वहाँ से आप आगे बढ़े, हम आपके साथ हैं। तो यहाँ न तो कोई जातीयता है, हम वो सभी जातीयता से ऊपर उठ करके हमारी मदद करने के लिए तैयार हैं। और आपको मैं बताऊं कि चालीस से पैंतालीस हज़ार मेरे शिष्य हैं, उन लोगों में से अधिकांश ने कहा कि सर आपको खड़ा होना है, आपको मैदान में आना है और आप चाहे जहाँ भी जाएं हम आपके साथ हैं, और जब आप आगे बढ़ेंगे तो हम आपके साथ हैं, हम किसी भी हाल में आपका पीछा नहीं, मतलब आपके साथ रहेंगे, हम आपको छोड़ेंगे नहीं, मझधार में कभी भी नहीं छोड़ेंगे। और यहाँ की जनता मुझे काफ़ी पसंद करती है। मैंने देखा है, मैं गया सोनबरसा के भलुआहा, रजवाड़ा, इसके बाद बिरता, आपसे बतावे नरकटिया, पकड़िया, और क्या कहते हैं कि मुजलिया और इसके बाद जयनगर, अररिया, दोस्तिया, वहाँ के जितने भी लोग थे, मैं वहाँ गया। जब सोनबरसा क्षेत्र की बात,
आप शिक्षक थे तो हर जगह आपके लोग मतलब हैं।
हाँ, मेरे लगभग पूरे क्षेत्र में चालीस, इस क्षेत्र में लगभग चालीस हज़ार मेरे विद्यार्थी हैं और जिन लोगों के बल पर ही मैं आगे बढ़ रहा हूँ और उनके माता-पिता का भी आशीर्वाद मिलेगा ऐसा मुझे विश्वास है और वो लोग मुझे आशीर्वाद देने के लिए तैयार हैं।
परिहार की सीट जो है पिछले दो बार से भाजपा के पाले में रही है।
हम्म।
2010 से 15 में राम नरेश यादव जी विधायक थे, उसके बाद 15 से 20 तक गायत्री देवी जी विधायक चुनी गई हैं। तो इन सालों में आपको क्या लगा है, विकास के क्या काम हुए हैं?
कुछ भी नहीं। गायत्री जी भी आती हैं, आजकल इलेक्शन का समय है तो सुनते हैं कि आना शुरू की हैं। इससे पहले तो लोग कहते हैं कि कभी उनको हम देखा नहीं, हम पहचानते भी नहीं। वो कोई अगर यह बात रहती तो हमारा यह बाढ़ग्रस्त क्षेत्र अभी तक के इसका विकास तो और पीछे की बात मैं छोड़ दूं, दस वर्ष कम समय नहीं होता है। दस वर्ष में निश्चित तौर से पुल पुलिया बन गया होता, सड़क बन गई होती।
सड़कें की तो स्थिति पहले से तो बेहतर हुई है।
नहीं, आप हम गए, आपको बतलावे लपटाहा गए, लहुड़िया गए, खुरसहा गए, इसके बाद महादेवपट्टी में भी मैं गया। इसके बाद स्वास्थ्य का भी हाल देखता हूँ कि आप चले जाएं स्वास्थ्य उपकेंद्र भिसवा, मकान जर्जर हो चुका है, डॉक्टर है ही नहीं, कर्मचारी है ही नहीं, तो मकान में भूत ही न रहेगा। हैं? नोचा हॉस्पिटल का हाल देखिए, वही है। तो न सड़क है न स्वास्थ्य है।
किसानों को लेकर आपकी क्या समस्या लग रही है कि क्षेत्र के किसानों की समस्या है?
यहाँ सिंचाई का अभी तक कोई इंतजाम नहीं। जब नदी नाले को नहीं संभाला गया, बोरिंग नहीं हुआ, बिजली अभी तक बोरिंग तक नहीं पहुँचा। यहाँ तो हो रहा है कि बंदरबांट हो रहा है, आता है वहाँ से। आज से बहुत दिन पहले बंजरी का सुलिस गेट बनना था, उस समय कागज़ पर बना था,
अभी तो निर्माण चल रहा है।
फिर निर्माण चल रहा है, क्यों नहीं हुआ, क्यों नहीं होता है? सो पहले न जाने, उसकी जड़ में जाइए ना, क्यों नहीं होता है? जो काम तीन महीने में हो जाना चाहिए उसको तीन वर्ष से भी अधिक में नहीं हो पाता है, क्यों?
अगर जितनी नदियां हैं हमारे यहाँ, इन्हीं नदियों का अगर सही ढंग में रख रखाव हो जाए तो बाढ़ भी नहीं आएगी। ठीक है, माना इस बात को कि नेपाल हमारे लिए समस्या है, तो नेपाल से बात करना आपका काम है कि जनता का काम है? जनता का काम तो नहीं है, ये तो प्रशासन का काम है, सरकार का काम है। नेपाल से बात कीजिए, बाढ़ आती है, इसकी समस्या का निदान ढूंढिए और जितने भी नदी नाले हैं उनका समायोजन कीजिए, कहाँ से कैसे जाएगा, बोरिंग दीजिए समय पर उनको। आप आप देखेंगे कि जब कभी भी बीज गिराने का समय आता है, उसके एक महीना डेढ़ महीना के बाद बीज आता ही है ऊपर से। क्यों? बीज तो आना चाहिए। अगर पाँच मई से पाँच जून तक बीज गिराने का समय है, मैं विज्ञान का भी विद्यार्थी रहा, इसलिए मुझे अच्छी तरह वैज्ञानिकों ने बतलाया कि पाँच मई से पाँच जून तक सबसे उत्तम समय है धान का बीज गिराने का। तो पाँच मई से पाँच जून के बाद नहीं, आप जुलाई में बीज भेजते हैं, जून के लास्ट मई में भेजते हैं, तो बीज गिराएंगे तो उनको क्या अच्छी फसल की प्राप्ति होगी? नहीं होगी। तो यह भी नहीं करते हैं। दूसरे में ये किसान जो या यहाँ की जनता कोई दुख दर्द लेकर जाता है तो ऑफिस में पदाधिकारी हैं, अपनी बात रख पाते हैं, सिर्फ दलाली चलती है, घूस रिश्वत खूब चल रहा है, जिसको जो मन में आता है जितना उतार सके उतार लेता है और जनता दौड़ती रह जाती है। पहले ही पैसा लिया जाता है, इनाम नहीं लिया जाता है, रिश्वत लिया जाता है और रिश्वत लेकर के पहले रिश्वत ले लिया जाता है और इसके बाद दौड़ाना शुरू करते हैं और अंत में थक हार करके यहाँ की जनता छोड़ देती है उस कार्य को और अंत में निराश हो जाती है। भगवान भरोसे है, भगवान आप ही देखिएगा। ये बात है यहाँ की जनता में। तो यहाँ की जनता को कौन देखता है? समस्याएं हैं, उन समस्याओं का माना कि एक दिन में निदान नहीं होगा, कुछ वर्षों में निदान तो होना चाहिए। आपको बताऊं, कुमा एक डाइवर्सन है। हम लोग जब जिस ज़माने में पढ़ रहे थे उस समय उसमें उसी समय वो डाइवर्सन बना, वहाँ का पुल सब बर्बाद हुआ, उसको करके हम लोग नाव पर हेलते थे, ट्यूब पर हेलते थे, पैदल चलते थे। आज लगभग पचपन बरस हो गया। इस क्षेत्र के अधिकांश जितने भी मिनिस्टर हुए, प्रति जनप्रतिनिधि हुए, सभी उसको करके आते जाते हैं। आज देखिए, आज की स्थिति में जा कर के देखिए कुकुमा का रास्ता बंद है।
तो अगर 2020 विधानसभा चुनाव में अभी तो सीटों का बंटवारा भी नहीं हुआ है, लेकिन अगर यहाँ की सीट महागठबंधन के पाले में जाती है और अगर vikashshil insan party को अगर मिलती है तो आप क्या मुद्दा लेकर जनता के बीच जाएंगे?
यहाँ सबसे बड़ी जितनी भी समस्याओं को मैंने गिनाया, सबसे पहले यहाँ सड़क, शिक्षा, स्वास्थ्य, सिंचाई किसान का, है ना, और ये जो रिश्वतखोरी, जनता के साथ मिल कर के रिश्वतखोरी, हम जनता को जगाने का प्रयास करेंगे कि भाई रिश्वत नहीं दीजिए और काम कराने के लिए यहाँ पर टाइम बाउंड होना चाहिए कि इतना दिनों के काम हो जाना चाहिए। सरकार कहती है कि इतना दिनों के अंदर काम हो जाए, ये झूठों का बहाना बनाती है। क्यों नहीं पंद्रह दिन में जब आप बनाते हैं समय कितना समय में बन जाना चाहिए, तो क्यों नहीं आपका सर्टिफिकेट बनता है? एक आवास प्रमाण पत्र के लिए दौड़ाया जाता है, एक जाति प्रमाण पत्र के लिए दौड़ाया जाता है, यहाँ पर आधार कार्ड बनाने के लिए कोई सेंटर नहीं है, अगर सेंटर है तो वहाँ मनमाना रिश्वतखोरी है। इतना दे दीजिए, पहले ही दे दीजिए और फिर अगले दिन आइए, फिर अगले दिन आइए, और इस तरह होता रहता है। क्या है, कुछ नहीं हो रहा है। आपको एक और बात बता दूं, माननीय लालू प्रसाद यादव जी सीतामढ़ी से लेकर के सोनवर्षा, सोनवर्षा से परिहार और परिहार से सुरसंड और सुरसंड से जयनगर तक के उन्होंने प्रस्ताव दिया था पार्लियामेंट में रेलवे लाइन का, और रेलवे लाइन का फंड भी निकला, उसकी सर्वे भी हुई, मगर कुछ
सीतामढ़ी से निर्मली वाली योजना की बात कर रहे हैं,
सीतामढ़ी से सोनवर्षा, सोनवर्षा से हाँ हाँ, और सोनवर्षा से परिहार, परिहार से सुरसंड और सुरसंड से जयनगर होते हुए आगे, ये क्यों नहीं हुआ?
वो होते हुए निर्मली जाती थी।
तो समस्याओं को लेकर के आगे कौन जाएगा? हमारा जनप्रतिनिधि जाएगा। हम अपने से ऊंचे प्रतिनिधि को कहेंगे कि भाई हमारी बात को उठाइए। और आपको तो सरकार देती है, साल में पैसे देती है, उस पैसे का सदुपयोग होना चाहिए। नल जल को देखिए, नल जल कहीं भी कामयाब नहीं, सिर्फ और सिर्फ टंकी बनी हुई है और वही हाल होगा जैसे सरकारी बोरिंग का है। जिस समय पानी की ज़रूरत होगी उस समय बिजली बिजली नहीं रहेगी। कर्म कर्मी क्या करेंगे, कहेंगे कि इसका पार्ट खराब हो गया और एक एक आवेदन दे करके अपने एग्जीक्यूटिव इंजीनियर को दे करके घर चले जाएंगे और समय पर पानी नहीं मिलेगा। लोग पानी के कारण भी मर जाएंगे यहाँ के लोग। यही है नल जल योजना। और सड़क नदी बन जाएगी।
तो जो लोग अभी आपको देख रहे हैं, परिहार के लोग ज़्यादातर लोग देख रहे होंगे, और जो सीतामढ़ी के आसपास के जो लोग देख रहे हैं, उनसे आप क्या कहना चाहेंगे? कोई संदेश आपका उनके लिए है, कुछ बताना चाहेंगे उन्हें?
आप मुझे साथ दीजिए, मैं आपका साथ दूंगा, ये वादा करता हूँ। और इस कोरोना के समय में आप लोग मास्क का इस्तेमाल करें, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, क्योंकि सरकार की तरफ से कुछ नहीं मिलने वाला है। अपना ख्याल खुद करें, बच्चों को पढ़ावें, बच्चों को स्कूल ज़रूर भेजें। सिंचाई के साधन के लिए जब ज़रूरत पड़े हमारे साथ आगे बढ़िए, हम आपके साथ रहेंगे। कहीं रिश्वतखोरी की बात होती है, आप आइए, हम साथ चलेंगे। आप आ, हम आगे रहेंगे, आप साथ रहें। विद्यालयों में सरकार से हम सभी मिल कर के मांग करें कि विद्यालयों से मिड डे मील को हटा दिया जाए। मिड डे मील की एक एजेंसी बननी चाहिए, वो एजेंसी अपना खिलावे। शिक्षकों का काम होना चाहिए बच्चों को पढ़ाना। सभी जितने भी क्षेत्र में स्वास्थ्य उपकेंद्र हैं अथवा केंद्र हैं, सारी जगह डॉक्टर्स को लाया जाए, कर्मियों को लाया जाए। क्यों? अपने देश में ग्यारह हज़ार पर एक डॉक्टर है, वो भी धीरे धीरे घटता ही जा रहा है। जब हमारे डॉक्टर असुरक्षित हैं तो सरकार का काम यह नहीं है। इसलिए सब मिल कर के, हम सभी मिल कर के जितना भी सड़क है, सिंचाई है, स्वास्थ्य है, शिक्षा है, आपसे बतावें रिश्वतखोरी है, इस सब का मतलब जहाँ जैसी ज़रूरत पड़े हम आपके साथ हैं, हम आपके साथ चलने के लिए तैयार हैं। आगे बढ़िए, हम भी आगे, हम आगे हैं, आप साथ रहिए। और हम सबका अभिवादन करते हैं कि आप अगर हमें मौका देंगे तो निश्चित तौर से आपकी समस्याओं का अधिकांश हिस्सा मैं पूरा करने का प्रयास करूँगा।
तो ये थे vikashshil insan party के महासचिव सत्यनारायण सहनी जी। अगले वीडियो में हम परिहार के ही किसी अन्य नेता के साथ, किसी अन्य प्रतिनिधि के साथ आपके साथ रूबरू होंगे। तब तक के लिए नमस्कार। अगर ये वीडियो आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए। धन्यवाद।